Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, जैसे हमारे शरीर को केयर की ज़रूरत होती है, ठीक उसी तरह पेड़ों पौधों को भी केयर की बहुत ज़रूरत होती है। समय समय पर इनकी गंदगी वगैरह साफ़ करते रहें, क्यारियों से जो गंदगी है, कूड़ा करकट है, पुरानी झड़ी हुई पत्तियाँ, फूल पत्तियाँ हैं, उन्हें क्लीन करते रहना चाहिए ताकि ये जो है साफ़ सुथरे बने रहें। दोस्तों, इनकी गुड़ाई भी बहुत ज़रूरी है। गुड़ाई से मतलब है आसपास, पेड़ों के आसपास थोड़ी सी मिट्टी को खोद के उसमें थोड़ा स्पेस क्रिएट करना ताकि जो एयर है, ऑक्सीजन है, वो जड़ों तक पहुँच सके। उससे क्या होता है, जड़ पेड़ अपना अच्छे से खाना प्रिपेयर कर पाते हैं और हेल्दी रहते हैं। इसके अलावा हमें इसकी प्रूनिंग भी करते रहना चाहिए। दोस्तों, प्रूनिंग से मतलब है कि जितने भी एक्स्ट्रा लीव्स हैं, एक्स्ट्रा ब्रांचेस हैं, जो भी हमारे पास पेड़ों में जैसे एक्स्ट्रा जो पत्तियाँ, ख़राब पत्तियाँ होती हैं, ख़राब डालें होती हैं, उनकी कटाई छटाई करना। दोस्तों, ये इस, इस इसको करने से क्या होता है कि पेड़ों में अच्छा सा जो एक शेप भी आ जाता है, प्लस पेड़ हल्के हो जाते हैं, एक अच्छे तरीके से वो बुशी हो जाते हैं, अच्छे से शेप में आ जाते हैं और हेल्दी रहते हैं। एक्स्ट्रा लीव्स और एक्स्ट्रा ब्रांचेस को कट कर देना ही बेहतर होता है। एक होती है सॉफ्ट प्रूनिंग, एक होती है हार्ड प्रूनिंग। दोस्तों, सॉफ्ट प्रूनिंग तो करते ही रहना चाहिए फ्रिक्वेंटली। इससे क्या होता है, जो एक्स्ट्रा लीव्स होती हैं जिनमें कोई रोग लग गया है, जो कहीं ख़राब है, तो उनको कट कर देंगे ताकि बाकी पेड़ तक जो है रोग या जो गंदगी है वो ना पहुँचे, ना इन्फेक्ट हो बाकी पेड़। इसके अलावा दोस्तों, पत्तियों की क्लीनिंग जो कि है, जैसे कि उनकी पानी डालकर, चाहे आप स्प्रिंकलर से बॉटल आती है, आप स्प्रिंकल करके इनको क्लीन कर सकते हैं, या तो पत्ती पत्ती जो है इसकी धुलिए, पत्ती धुलिए, स्टेम धुलिए, आराम से एकदम नहला सा दीजिए पेड़ों को। ये उन एकदम आप देखेंगे एकदम नई शाइन चमक सी आ जाती है पेड़ों पे अगर आप इसको तुरंत जो है पानी डाल के इनकी पत्तियाँ साफ़ वगैरह करेंगे। और इस तरीके से ये सनलाइट से फीडिंग भी अच्छे से कर लेते हैं जब इनकी पत्तियाँ क्लीन और हेल्दी होती हैं। छोटी पत्तियों को अगर आप स्प्रिंकल ना कर पाएँ, पानी ना डाल पाएँ, जो नाजुक होती हैं, तो उनको एक गीले कपड़े से उनकी पत्तियाँ जो है पोंछ देनी चाहिए। दोस्तों, एक बार आप ये सब केयर करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पेड़ जो हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। एकदम ऐसा लगेगा कि बहुत हेल्दी स्माइलिंग प्लांट्स आपके जो हैं garden तैयार हो रखा है, पेड़ ऐसे खिलखिला से रहे हैं। आप भी ट्राई करिए और समय इनकी देखभाल करिए, समय पे इन्हें फीड करिए, पानी डालिए, स्वस्थ रहेंगे।